नमस्ते सभी को, ये वीडियो जवाब है नवीन जी की सवाल का, नवीन जी ने पूछा था कि जो योगा मैट का मैने बताया था कल की क्लास में, कि अगर आप strength exercises करते हैं, तो आपका जो योगा मैट है, वो हाड टाइप का मैट रहता है, वो आप चूज करें, ना कि बहुत soft म मैट, तो उन्होंने कहा था कि फिर या फिर मैने option दिया था कि फिर या आप बिना मैट के करें, नवीन जी वो जो बात मैने बताई है, हाड मैट वाली वो इसलिए बताई है कि आपके रिस्ट में पेन ना हो, तो कि soft मैट के उपर जब हम हाथ रखके काफी push-ups या, upward facing dog, या मोटा भी हो बेसक और हाड हो थोड़ा सा ऐसे प्रेस ना हो जो थोड़ा सा, तो हाइड दंसिटी का मैट है वो आप चूज करें, उससे क्या होगा, कि दिष्ट में पेन नहीं होगा, वो स्टेंथ इससाइज में जो पावर योगा या जो थोड़ी दैनेमिक स्टाइल है, नॉर्मली जो डैनेमिक स्टाइल का योगा मैट है वो फोर एमेम का रहता है या त्री एमेम का रहता है और हाड रहता है, मतलब वो सिर्फ कवरिंग का ही काम करता है, और जो नॉर्मल हटियोग का मैट रहता है, वो मोटा रहता है, सौफ्ट रहता है ताकि आसनों को आप कमफर्टेबल हो, वहां कमफर्ट देखा जाता है, और जो डैनमिक योगा के लिए जो यूज किया जाता है, वो हार्ड मैट रहता, ताकि उसमें जम्प करना हो, थोड़ा आगे पीछे जाना हो, तो फटे भी ना, मजबूत भी हो, और जोएंट पेन भी ना हो, तो मेरा कहने जमीन पर बैठ के ना किया जाएं, क्योंकि उनमें एक प्राण और्जा एक्टिवेट अम करते हैं, तो तो उसकी फिर ग्राउड निंग हो जाती है, क्योंकि उसका बैनिसट कम होता है, तो मिलता ही है, वो जह एक उसका ग्राउट-में जाती ह pä들 करता है, तो उसलिए हमारे तो जो थिन मैट रहते हैं, हाड मैट रहते हैं, उनका उपयोग कर सकते हैं, जो नोन-slippery हो, ये भी ध्यान रहें, नोन-slippery, क्योंकि अगर slippery हुआ, हाड हुआ और slippery हुआ, तो फिर वो बार-बार आपको अरज़स्ट करना पड़ेगा, उसमें भी फिर चोट लगने की सं करते हैं, थोड़ा आगी पीछे पैर बार-बार डैनमिक मुवमेंट करते हैं, तो वो स्टेबल नहीं रहेगा, तो मैट में एक ही दो-तीन चीज़े जो हैं, वो देखें, नोन-slippery हो, हाई डंसिटी हो, आप मोटा लें, पतला लें, लेकिन हाई डंसिटी हो, थोड़ा स आप कर पाएंगे, नहीं उन पर डैनमिक मुवमेंट कर पाएंगे, और वो जब आप सुरिय नमस्कार भी करेंगे, तो बार-बार-बार-बार रिपीट करेंगे, तो वो फट भी जाते हैं, पैर के लगने से, तो थोड़ा सा एसा, एक बार अच्छा मैट यूज कर ले, ज इन्वेस्टमेंट है आपके खुद के अंदर, तो उसको जहां भी अपने साथ रखो, उसी पर प्रेक्टिस आप करते हैं, तो आप अपनी प्रेक्टिस की एनरजी से भी कनेक्ट रहते हो, और आपके सबकुंसिस मैंट से भी वो एसोसेट हो जाता है, तो उसके उपर आते ही अपने आप आपका एक्सिसाइज करने का मन करता है, आसन प्रानायाम करने का मन करता है, तो वो कांड भी है, और डायनमिक मुमेंट है, तो हाड मैट ही रखें, डीकतलोन का एक मैट रहता है, 6 या 8 mm का ग्रीन कलर का, वो बेस्ट मैट है, वो हर परपल्स के लिए, वो लोग से एक्सिसाइज हैं, जहां हम थोड़ा सा आसन होल्ड करते हैं, प्रानायाम करते हैं, वो सीधे फ्लोर पर ना करके, किसी चीज के ऊपर ही करें, मतलब सीधे शरीर संपर्क में ना आए आपका जमीन के साथ, प्रान विदुद को बचाने के लिए, तो ये छोटी शी ये वीडियो मैंने बनाई थी, नवीन जी ने पूछा था, तो मैं सूचा कि ये वीडियो बना देता हूं, ताकि सबको सबका कन्फूजन क्लियर हो सके, स्टेंथ एक्सिसाइज हैं, हार्ड मैट, और अगर आप सिर्फ सॉफ्ट एक्सिसाइज करते हैं, मतलब सिर्फ आसन